कोरोना वायरस की तीसरी लहर का अंदेशा हो चुका है। डॉक्टर गुलेरिया जो कि एम्स के डायरेक्टर हैं, उन्होंने कहा है कि अगले छः से आठ हफ्तों में कोरोना वायरस की तीसरी लहर आ सकती है। सर, विशेषज्ञों की ये भी राय है कि कोरोना वायरस की तीसरी लहर बच्चों पर ज़्यादा असर करेगी, इस पर आप क्या कहना है? हमारे साथ डॉक्टर आशुतोष वर्मा मौजूद हैं जो कि पीडियाट्रिशियन है, लखनऊ के जाने माने पीडियाट्रिशियन हैं। इनसे हम बात करते हैं, जानते हैं कि इसके उपचार और बचाव क्या हो सकते हैं और कोरोना वायरस की तीसरी लहर से बच्चों को कितना खतरा है।
देखिए, एक बात को हमको समझ में आना चाहिए कि कोरोना जो है ये एक वायरस से है और वायरस का जो नेचर होता है वो लौट लौट के अपने आप को म्यूटेट करके नए नए स्ट्रेन के साथ आता है। तो ये कहना कि ये लहर नहीं आएगी या नहीं आएगी, मुझे लगता है कि लहर जैसी कोई चीज़ नहीं है। कोरोना है, अभी भी है। हाँ, उसकी सीवियरिटी कम हो गई है, उसकी ट्रांसमिबिलिटी कम हो गई है, इसका मतलब वो म्यूटेट होने का टाइम ले रहा है। मैं सबसे यही कहूँगा कि बच्चों, क्योंकि वैक्सीनेटेड नहीं है, जब भी वैक्सीन आए उनको वैक्सीन लगवाएँ, नहीं तो उनको कोविड प्रोटोकॉल ज़रूर सिखाएँ, मास्क बिल्कुल ना हटाएँ इस समय और दो गज की दूरी बना के रखें, यही सबसे अच्छा तरीका है। और मुझे पता है कि हिंदुस्तानियों ने जिस तरीके से कोरोना से लड़ा है वो काफ़ी कुछ सीख गए हैं। अब हमको थोड़ी सतर्कता और रखनी है। जब तक हमारी पूरी पॉपुलेशन का कम से कम अस्सी प्रतिशत वैक्सीनेट नहीं हो जाता है तब तक रिस्क ज़रूर बना रहेगा।
सर, जैसे जीरो से पाँच वर्ष के बच्चे हैं, पाँच से बारह वर्ष के हैं या बारह से अट्ठारह वर्ष के बच्चे हैं, इनको अपने खान पान में या रहन सहन में किस तर, किन तरीकों के बदलावों की ज़रूरत है?
देखिए, जैसा कि योग दिवस है तो मैं इस पे ज़रूर ध्यान दूंगा कि पिछले विगत एक डेढ़ सालों से बच्चों की फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ ना के बराबर हो गई हैं। तो एक तो जहाँ भी हो सके आसपास सावधानी बरतते हुए अपनी फ़िज़िकल एक्टिविटी कीजिए, योगा करते रहिए, प्रॉपर न्यूट्रिशन लीजिए, दोनों टाइम का खाना खाइए, खाना स्किप मत कीजिए और जो मौसमी दान फल हैं उनका सेवन ज़रूर कीजिए। आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी, आपकी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी और आप किसी भी वायरस से या किसी भी बैक्टीरिया से आप आराम से बच सकते हैं। यही मेरा संदेश है।
सर, अगर मान लीजिए कोरोना वायरस की तीसरी लहर शुरू हो गई, बच्चे बीमार होना शुरू हो गए, तो उसको उससे पहले उनको सावधानियां तो एक अलग चीज़ है कि हाँ हम प्रोटोकॉल का पालन करें, लेकिन अगर हो जाता है उसके बाद उनको क्या करना चाहिए?
देखिए, अभी तक जो भी विश्व में पीडियाट्रिक्स की संस्थाएं हैं, चाहे अमेरिकन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स हो या यूनिसेफ हो या इंडियन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स हो, अभी कोई ऐसा थ्रू एंड थ्रू कोई प्रोटोकॉल नहीं है, सिम्टोमेटिकली ट्रीटमेंट है। और ये देखा गया है कि मोस्टली वायरस जो है बच्चों में अभी बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं कर रहा है। जिन कुछ बच्चों में कुछ परसेंटेजेस में आए हैं वो छठे या सातवें दिन जो हाइपर इम्यूनिटी स्टेटस में की वजह से जो साइटोकाइन स्टॉर्म होता है उसकी वजह से हो रहा है। उसका ट्रीटमेंट है। हम सब लोग चिकित्सक लोग अच्छे काम कर रहे हैं अपने अपने ज़िलों में, अपने अपने लोगों में। आप लोगों ने पीआईसीयू की इस्टेब्लिशमेंट देखी होगी, गवर्नमेंट काम कर रही है, कोविड प्रोटोकॉल के लिए पीडियाट्रिशियन की ट्रेनिंग्स चल रही हैं। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके डॉक्टर्स इन सब चीज़ों के लिए तैयार हैं। आप भरोसा रखिए, हम सब लोग आराम से इस कोरोना से लड़ सकते हैं।